हेलो यूट्यूबर्जन टैक लवजादे, शिदिश गुमार अगेन हीर फ्रम हराइजन टैक फॉर यू और हराइजन टैक फॉर यू के आज गे इस अपिसोड में हम बात करने वाले हैं यूएसबी 2.0 वर्सिज यूएसबी 3.0 अगर आपने हमारा पिछला वीडियो देखा होगा तो उसमें मैंने यूएसबी क्या है यूएसबी जो इंटरफेस है वो क्या है वो समझाया था और यूएसबी के जो अलग-अलग वर्जन है वो मैंने वहाँ पर बेसिक लेवल पर समझाये थे उनकी जो स्पीड्स है वो ही सिर्फ वहाँ पर डिसकर्स की थी लेकिन उसके साथ-साथ भी जब कोई भी नया वर्जन लाँच किया जाता है किसी भी इंटरफेस का तो सिर्फ स्पीड ही इंक्रीज नहीं होती है उसके साथ-साथ बहुत सारे फेक्टर्स हैं जो उस पर्टिकुलर इंटरफेस के रिगार्डिंग इंप्रूमेंट किया जाता है अप्ग्रेड किया जाता है तो वही सब आज हम यहाँ पे डिटेल में डिसकस करने वाले हैं तो आपको exactly समझ में आ जाएगा USB 2.0 जो पुराना वर्जन है और USB 3.0 जो नया वर्जन है उन दोनों में क्या डिफ्रेंस है और आज यह दोनों जो इंटरफेस है USB के वो currently बहुत ही पॉपिलर है मार्केट में रनिंग है हर एक डिवाइस पे देखने को मिलते हैं USB 3.1 है वो बहुत रेर है अभी नहीं इतना अवेलेबल लेकिन फ्यूचर में हो जाएगा तो यह जो दो वर्जन है वो में है तो इनके बीच में एक नॉर्मल यूजर को as a consumer as a computer user या किसी भी digital device का user होने के मुताबिक आपको यह पता होना चाहिए कि इन दोनों वर्जन में क्या क्या difference है और आपके पास जो device है उसका जो USB का वर्जन है उसी हिसाब से आपको उसी particular USB के वर्जन पे उसे connect करना चाहिए प्रॉपर USB के वर्जन पे ताकि वो device सही से run हो पाए बहुत सारे हमारे जो subscribers है यूजर्स है वो मुझसे आए दिन पूछते है कि सर मुझे कैसे पता चलेगा कि मेरे पास मेरे motherboard पे या मेरे किसी laptop पे USB का कौन सा वर्जन है तो यह नहीं समझ में आता है उन लोगों को इसलिए मैंने ये वीडियो बनाया है ताकि मैं अच्छे से बिल्कुल क्लियरली समझा दूं कि USB 2.0 में और USB 3.0 में क्या differences है ठीक है तो USB 2.0 है वो USB का एक पुराना वर्जन है जो 2000 में रिलीज किया था ठीक है अब ये theoretical maximum है उस standard की इसका मतलब ये नहीं है पिछला वाला clarification वाला वीडियो देखा होगा तो उसमें आपको समझ में आ गया था आ गया होगा कि हरको इडिवाइस जो इस particular interface पे connect होगा वो इतनी speed provide करेगा ये नहीं कह रहा हूं मैं मैं यहां पे standards के बीच में क्या difference है वो समझा रहा हूं तो USB 2.0 की जो speed है theoretical maximum वो है 480 megabits per second यानि की 60 megabits per second ठीक है और ये जो speed है एक normal consumer को जो सबसे जादा जानने वाली बात है या जो उनको दिखाई देती है या नजर आती है जो difference as a difference वो ही है ये speed ठीक एक normal consumer के लिए relate करता है सबसे जादा जो जानने वाला factor है वो है speed तो speed का बहुत बढ़ा difference है USB 3.0 जो की 2008 में release किया गया था उसकी जो maximum theoretical bandwidth है वो 2.0 यानि की पिछले वाले version से दस गुना जादा है more than 10 times ठीक है 5 gigabits per second यानि की 640 megabytes per second तो आप compare कर सकते हो कहा 60 megabytes per second और 640 megabytes per second तो 10 गुना हो गई speed ठीक है अगला version release किया गया जिसमें और एक और difference है जो जिन्होंने मुझसे पूछा है कि सर हमें कैसे बता चलेगा तो एक normal consumer के लिए अगर आपको उसे recognize करना है तो recognize करने के लिए जो उसमें difference है 2.0 में और 3.0 में वो ये है कि अगर आपके motherboard पे या laptop पे जो USB port है उसका color black है काला color है या white है कुछ जगे पे वो white होता है लेकिन बहुत rare है लेकिन अगर black है तो वो USB 2.0 है पुराना वर्जन लेकिन अगर वो color blue है तो वो नया version है USB 3.0 ठीक है तो वो जाधा speed support करेगा ठीक है ठीक है पुराना है टू पो इन पॉाइंट हो black color का तो वो 60 MB per second की theoretical speed support करेगा और नया version है USB 3.0 तो वो नया version है उ यह कोई technical difference नहीं है, लेकिन जो उसका connector है, उसमें जो number of pin counts है, अगर आप ध्यान से तेखे, अगर recognize करने के लिए, या even information के लिए, तो जो पुराना version है, USB 2.0, उसका अगर connector अगर आप देखोगे, male A connector, तो उसमें सिर्फ 4 ही pin हुआ करते थी, लेकिन USB 3.0 का अगर आप male A connector सेकंड मिलते थे, यहाँ पे 640 MB per second, तो दस गुना जो speed बढ़ गई, इस speed को बढ़ाने के लिए number of pins भी वहाँ पे extra add की गई, तिन pins, और अगर आप cable भी देखोगे, तो hardly आपको पता चलेगा, लेकिन जो blue वाला cable है, यानि USB 3 वाला cable, थोड़ा सा मूटा होता है, थोड़ा 2 में इतना speed मिलता है, और हमारे पिछले वीडियो में भी ने, वहाँ पे basic level पर समझाया था, और यह जो color का difference है, वो भी आपको पता होगा, लेकिन जो power की ratings है, उन दोनों का power output है, वो बहुत सारे users को अभी भी, आज भी नहीं समझ में आता है, अभी भी नहीं पता होता है, ठीक है, और इसलिए मैंने यह video बनाया है, क्योंकि वो क्या करते हैं, एक ऐसा device है उनके पास, जैसे for example, बात करें hard drive की, अगर वो USB 3.0 hard drive है, और उसे गलती से वो USB, उन्हें पहले तो version नहीं पता है, पहले तो अपनी hard drive को version नहीं पता होगा, कि वो किस interface के लिए design की गई है USB 2.0 के लिए या USB 3.0 के लिए, सबोज मान लेते हैं कि वो USB 3.0 है, और उसे वो USB 3.0 अपने motherboard पे या अपने laptop पे किसी भी USB port पे connect कर देते हैं, जो majority होता है USB 2.0 बाट, black color का, तो वहाँ पे वो hard drive run ही नहीं होगी, क्योंकि USB 3.0 वाली जो hard drive है, उसे USB 3.0 के लिए design किया गया ह तो USB 3.0 के हिसाब से उसकी जो power का consumption है, power ratings, power requirement वो जादा होगी, अब USB 2.0 के जो power का output है, वो कम है, तो अगर आप वहाँ पे उसे connect करते हो, और hard drive run नहीं होती है, कई बार वो blame करते हैं hard drive को, hard drive सही नहीं है, defective है, या आपने USB port को blame करते हैं, कि मेरा USB port खराब हो गया है, hard drive च इसका fault है, तो आपको समझना पड़ेगा, USB 2.0 में जो आपको power output मिल सकता है, उस particular black port पे, वो है up to 2.5 watt, यानि कि 5 volt, सारी की सारी जो computer में जो rails होती है, वो majority 5 volt की होती है, ठीक है, तो वहाँ पे जो voltages हैं, वो मिलेंगे आपको 5 volt, और जो current है, ampere में, वो मिलेगा 0.5 ampere, यान तो USB 2.0, जो black color का port है, उस पे आप ऐसा ही कोई device connect कर सकते हो, जिसका power requirement up to 2.5 watt हो, ठीक है, ऐसा कोई device जिसका power consumption 2.5 watt या उससे कम हो, ऐसा कोई device आप वहाँ पे connect कर सकते हो, जो उस पे आराम से चल जाएगा, ठीक है, कोई external device, तो जैसे मैंने hard drive की बात की, अब USB 3.0 वाली hard drive है, that means, उसकी power requirement, USB 2.0 से जादा है, तो 2.5 watt से जादा है, अगर आप ऐसी hard drive वहाँ पे लगाओगे, तो वो definitely run नहीं होगी, क्योंकि उससे चलने के लिए, जो power जितना चाहिए, minimum power, वो नहीं मिलेगा, तब तक वो hard drive run ही नहीं होगी, आपके accelerator में detect ही नहीं होगी, और फिर blame करोगे, ठीक है, तो उसके मुकाबले, USB 2.0 के मुकाबले, USB 3.0 में जो power output है, वो मिलता है, 4.5 watt, up to 4.5 watt, ठीक है, तो ऐसा कोई भी device, जिसका power consumption up to 4.5 watt है, वो आप वहाँ पे आसानी से connect कर सकते हो, और run कर सकते हो, तो जिस hard drive की मैंने बात की, उसका power consumption, जो external hard drive होती है, USB 3. पर चलने वाली, उसका RPM rate internal drives के मुकाबले कम होता है, और वो इसलिए कम होता है, क्योंकि वो इस 4.5 watt में चल पाए, ठीक है, तो 4.5 watt तक का उसका power consumption होता है, अगर आप उसे वहाँ पे connect करते हो, तो वो आसानी से चल जाएगी, run हो जाएगी, कोई issue नहीं आएगा, तो इसमे को मिलेंगे 4.5 watt, ठीक है, तो यह बेलकुल basic difference है, जो बहुत सारे users को आज भी नहीं समझ में आते, especially power ratings के difference, नहीं पता चलता, क्योंकि जब आप पढ़ोगे, literally, कभी भी USB को पढ़ोगे, या internet पे search करोगे, तो अलग-अलग site पे अलग-अलग mention होता है, और कई बार वहाँ जैसे मैंने कहा, misguidance होता है, बहुत सारे misinformation available है, इसलिए मैंने ये वीडियो बनाया, ताकि मैं आपको समझा दूँ अच्छे से, USB 2.0 में और 3.0 में ये main basic difference है, अगर आपके पास जो भी device है, clarification वाला वीडियो देखा होगा, तो आपको समझ में तो आई गया होगा, जो भी device है, जिस भी interface के लिए उसे design किया है, जिस भी version के लिए, USB 2.0 पे design किया है, तो आपको उसे USB 2.0 पे ही लगाना है, ठीक है, USB 3.0 के लिए design किया है, तो आपको उसे USB 3.0 पे लगाना है, और उसमें तो difference है, basic, मैं तो बताई दिया, color wise भी, power wise भी, speed wise भी, so I hope कि इस वीडियो म मैं आपको उसका answer करने की पूरी कोशिश करूंगा, and I will definitely see you guys later in my next video, so till then, take care guys, learn more and spread the knowledge, thank you so much. झाल